Hi and welcome back to the channel. आज है डाइट का दिन। तो आज मैं बना रही हूँ TOFU और मिक्स कैप्सिकम्स का एक बढ़िया सा वार्म सैलड, या उसे stir-fry कह लेते हैं। जल्दी से बन जाएगा, बहुत लिमिटेड इसमें इंग्रेडिएंट्स लगेंगे और सेटिस्फाइंग और पेट भर के वाला डाइट होगा ये। TOFU तो आपको पता है एक सुपर फूड है। अगर आपको ना पसंद आए तो लो फैट पनीर यूज़ कर लेना। अब लेते हैं क्या-क्या चाहिए उस पर एक नज़र। यहाँ पे रेड CAPSICUM ली है मीडियम साइज़ की, येलो CAPSICUM और ग्रीन CAPSICUM, इनको पतला स्लाइस कर लिया है। एक मीडियम प्याज को भी स्लाइस कर लिया है। ये है आधा इंच का एक अदरक का पीस, इसे मैंने ऐसे लंबा लंबा पतला कट किया है और तीन से चार लहसुन की कलियों को भी स्लाइस किया है। अदरक और लहसुन स्लाइस किया हुआ बहुत अच्छा लगता है, आप पेस्ट ना यूज़ करें। मैं यूज़ करूँगी TOFU, ये तो है 200 ग्राम का पैकेट, मैं आधा ही यूज़ करूँगी, 100 ग्राम्स। अगर आपको TOFU ना मिले या आपको TOFU बहुत पसंद ना हो तो आप एकदम लो फैट वाला कोई पनीर यूज़ कर सकते हो, या आप सोया के नगेट्स यूज़ कर सकते हो इसमें, जो सोया के ग्रैन्यूल्स आते हैं, गर्म पानी में भिगो के निचोड़ के आप फिर उसे यूज़ कर लेना। ये 100 ग्राम का आधा पीस मैंने लेके उसे बाइट साइज़ क्यूब्स में कट कर लिया है। अब एक फ्राइंग पैन को गर्म करने रखते हैं। नॉन स्टिक वाला लेंगे क्योंकि हम ऑयल बहुत कम यूज़ कर रहे हैं। मैंने ब्रश को ऑयल में डिप करके यहाँ पे इसे सिर्फ ग्रीस कर रही हूँ, बिल्कुल एक्स्ट्रा ऑयल नहीं है, सिर्फ जो ब्रश में लगा है वो यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा गर्म हो जाता है पैन, फिर इसमें अदरक की जो स्लाइसेस हैं वो ऐड करेंगे और करीब एक मिनट तक इसे इस पर फ्राई होने देंगे जब तक अ, अदरक की वो खुशबू मिले हमें कुक होने की। एक मिनट बाद इसमें अपने लहसुन के स्लाइसेस भी डाल के मिक्स करते हैं। लहसुन आराम से एक मिनट में हल्का हल्का गोल्डन कलर हो जाएगा, तब तक आप इसे कुक कर लें। जैसे ही थोड़ा सा आपको गोल्डन दिखने लगेगा, जो आपको अब दिख रहा होगा, इसमें ऐड करना प्याज। प्याज को भी मीडियम गैस पे ही करीब एक मिनट तक मिक्स करके पकाएँगे। उसे हमें कुक करके सॉफ्ट नहीं करना है, बस वो गर्म हो जाए, एक मिनट काफ़ी है। अब डाल देते हैं सारी जो तीनों कलर की हमने कैप्सिकम्स को स्लाइस करके रखा हुआ है, उन तीनों को एक साथ इसमें ऐड कर लेते हैं।
ये सारा काम मीडियम गैस पे करेंगे और हमें इसे बहुत ज़्यादा कुक करके सॉफ्ट नहीं करना है। stir-fry थोड़ा क्रंची ही अच्छा लगेगा। बस अब ये सब डाल के दो मिनट तक हम इसे मीडियम गैस पे मिक्स करके कुक करेंगे ताकि सारी चीज़ें एक बार अच्छे से गर्म हो जाएं। आधा चम्मच इसमें मैंने नमक डाला है और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। ढक्कन नहीं लगाएंगे हम इसमें कोई भी स्टेज पे, हमको हमको वो भाप वाली कुकिंग करके इसे सॉफ्ट नहीं करना है। बस ऐसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड कर देते हैं जो TOFU के पीसेस कट किए हैं वो। TOFU डालने के बाद अच्छे से एक बार और इसे टॉस करके या चम्मच से मिक्स कर लेना। ये कैप्सिकम्स में अपना एक अच्छा फ्लेवर होता है, इसलिए ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है। एक बड़ा चम्मच टेबल स्पून सोया सॉस का ऐड किया है और जो वाइट विनेगर होता है कुकिंग का सादा विनेगर, वो एक चम्मच टेबल स्पून वो ऐड किया है। That's it, और कुछ नहीं डलने वाला है इसमें। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे और करीब एक दो मिनट के लिए इसे गैस पे कुक होने देंगे ताकि TOFU सारे मसाले सोक कर ले और सब्जियों पे भी लग जाए। ये स्टेज पर आके एक बार आप नमक और जो मिर्च डाली है वो सब चेक कर लेना अपने टेस्ट के हिसाब से। मैं थोड़ी सी मिर्च और ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे स्पाइसी पसंद है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हो चुका है बिल्कुल रेडी। ज़्यादा कुक करोगे तो एकदम सॉफ्ट और सॉगी हो जाएगा, मज़ा नहीं आएगा। तो अब गैस को करते हैं बंद और इसे खाने की करते हैं तैयारी। <laughs> बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, फिलिंग है और आपके डाइट डेज़ के लिए बहुत ही टेस्टी और न्यूट्रिशियस है। इसे ज़रूर बनाइएगा और एंजॉय कीजिएगा। Thank you for watching and do subscribe the channel.